नमस्कार दोस्तों मैं आपका दोस्त हाजिर हूँ फिर एक महत पूर्ण जानकरी के साथ ये जो जमिन पर फेला हुआ घांस का सत्ता आप देख रहे हैं ये कोई आम वनस्पती नहीं है इस चगत में कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो काम की नहो कुदरत के अनमोल खजाने में ऐसी विशिट प्रकार के गुणावाली जड़ी बुटिया मौचुद है जिसके बारे में हमें जानकरी नहीं होती वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूले क्योंकि लाइक करने के कोई हमें पैसे नहीं मिलते आपके लाइक करने से हमारे वीडियो का मोटिविशन आपको जाता है अगर आप चैनल पर ने हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करते और बेल आइकन घंटे दबाने के बाद औल पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूले क्योंकि जब भी हमारी कोई नई वीडियो अप्लोड होती है तो इसकी नोटिपिकिशन आपको एक सेकंड के अंदर मिल सके इस चड़बुटी का नाम है गोचीवा संस्क्रुट के आयरविद गरंतों में इसे गोचीवा, गोची और खरपर्णे के नाम से संबोधित किया है मराठी में इसे जंगले गोपी पात्री से पहचानते है हिंदी में गोपी कहते है और गुजराती में गण जी भी तता भोपात्री से पहचानते है इसका लिट्टी नाम एलेपेंटोपस स्केबर है गोजिवा का पाउदा जमिन पर चत्य की रूप में पहलता है इसके पत्तों का आकार गाय के जिब के समान होता है ये ज्यादातर वर्षा रुतु में सरवत्र उत्बन होता है इसके बिच में से एक डंडी निकलते है और इस पर पीले रंग के पुस्प लगते है इसके किसी भी पत्ते या साका को तोड़ने पर पीले रंग का धुद निकलता है इसके प्रक्रती ठंडी होती है और ये स्वाद में कड़वा, कसेला और तीखा होता है ये एक प्रकार का साकी पोधा है, इसकी सब्जी बना कर खाने से पेट के रोगों में पाइदा होता है, बवासिर होने पर भी ये बहुत लाबकरे पोधा है, ये जड़ी बुटी रक्ति विकारों का समन करती है और रक्त सुध करती है, इसकी सब्जी का कुछ दिनों तक लग करने से फाइदा महिशूस होता है, क्योंकि इसमें जादा मात्रा में तामर होता है, ये तोचा की रंग को वापस लाने का काम करता है, दोस्तों ये अर्स और बवासिर में जबर्जस्त काम करती है, चिन लोगों को बवासिर की बिमारी है, बवासिर में कुन आ रहा हो तो इस पौधे को जड़ सीट उखाड ले, साप पाने से दो कर इसके पत्तो का रस निकाले और 10-15 ml की मातरा में सेवन करे इसके अलावा इसे सुखा कर भी आप प्रयोग में ले सकते है इस पौधे को सुखा कर काड़ा बना कर विस ये 30 ml की मातरा में कुछ दिन लगादर पिने से बावासिर में खुन आने के समस्या बंध हो जाती है इसके पत्तियों की सबजी बना कर खाने से पेट में गैस और कब्ज नहीं बनता इसके अतरिक्त इसका एक और भी प्रयोग है पेशाब 37 समिश्चा में अगर किसी को पेशाब 37 किसी भी प्रकार की समिश्चा हो पेशाब रुक रुक कर आता हो या पेशाब में किसी भी प्रकार की जलन हो रही हो तो इसका प्रयोग जरूर करे कुछी दिनों में पेसे आप सबंदी सारे समिश चाहे दूर हो जाएगी ये जड़ी बुटी का गुण धर्म विसनासक होता है इस बुटी का कुछ दिनों तक लगादर प्रयोग करने से सरिर में बढ़े होई टॉक्सिन बाहर निकल जाते है और खुन साप हो जाता है इसकी सब्जी का सेवन करने से पेट साप रहता है और पेट की कई बिमारिया दूर होती है अगर दांतों में किसी भी प्रकार का दर्द हो रहा हो तो इसकी जड़ों को साप करके दांतों से चबाए कुछी समय में दादों का दर्द दूर हो जाता है ये विशनासक पोदा बिच्चु के जहर में भी उप्योगी होता है बिच्चु के काटने पर इस पोदे की जड़ और इसके पत्तों को दोनों को साथ में पिसकर अच्छी तरह कलक बना कर उस थान पर लगा दे कुछी समय में बिच्चु का जहर दीरे दीरे उतरने लगता है दोस्तों ऐसा भी कहा जाता है इसके बारे में के इसकी जड़ को हाथों की बुजाओ में बांधने से बिच्चु काटता नहीं ये जड़े बुटी खांसी में भी बहुत लाबकारी होती है अगर किसी को खांसी की समच्चा है तो इस पूरे पोधे का रस निकालकर साथ में सहद मिला कर पीला दे कुछी दिनों में खांसी की समच्चा से छुटकारा मिल जाएगा इस पोधे के पतियों में जिवानों रोधी गुन पाए जाते है अगर इस पोधे की पत्यों का रस निकाल कर या कलक बना कर घाओं पर लगाते हैं तो घाओं भी सिक्र भरने लगते हैं ये जड़ी बुटी बहुत चमतकारिक है अगर किसी को बुखार या ज्वर है तो इसकी जड़ को ले ले और इसे गले में माला की तरह पहने और इसके साथ ही इसके पत्यों का रस निकाल कर 15-20 मिली की मातरा में कुछ दिनों तक सेवन करे या इसके पत्यों का काड़ा बना कर चाय की तरह पिने से भी ज्वर या बुखार उतर जाता है ये जड़ी बुटी पेट की कब्ज को दूर करती है सरज की गर्मी को दूर करती है और रक्त विकारों को मिटा कर रक्त को सुध करती है